Hello Sellers! आज हम सीखेंगे कि Self Ship Order को कैसे प्रोसेस करना है? अपने Seller Portal पर लॉग इन करें और Order पर क्लिक करें. Order के अंदर Self Ship Order टाब पर जाएं. एक बार जब आप इस पर क्लिक करते हैं, तो आपके पास New Tab के अंदर आपके सभी नए Orders दिखाई दिएंगे. उस पेज पर उन Orders का चयन करें, जिन्हें आप प्रोसेस करना चाहते हैं, और Dispatch पर क्लिक करें. एक टाब खुलेगा, जहां आप अपने Dispatch डीटेल और Invoice डीटेल से संबंधित सभी जानकारी फिल कर सकते हैं. सभी डीटेल ध्यान से फिल करें, फिर Dispatch पर क्लिक करें. एक बार जब आप Dispatch टाब पर क्लिक करते हैं, तो आप Dispatch टाब के तहट अपना ओर्डर देखेंगे. चुकि Self Ship Order Seller के अपने Logistics Partners द्वारा डिलिवर किये जाते हैं, इसलिए Seller खुद से Dispatch टाब के अंदर ओर्डर की Recent Location या Status अपडेट कर सकते हैं. Dispatch टाब के अंदर आप कई चीज़ें कर सकते हैं, जिनमें शामिल है Confirming Delivery, Reprinting Receipt और Updating Delivery Attempt. इसी टाब के अंदर आप Buyer Detail और Delivery By विकल्प भी देख पाएंगे. Order Delivery होने के बाद ये Pending Services टाब पर चला जाएगा. टाब आपके Product के लिए Pending Services के बारे में दिखाएगा यदी कोई हो. एक बार Pending Service पूरी हो जाने के बाद आपका Order पूरा हो जाएगा. Complete टाब के अंदर आपको वे सभी Orders दिखाई देंगे जिन्होंने Service भी Complete कर ली है. वीडियो देखने के लिए धन्यवाद. फ्लिपकार्ट प्रोसेस से संबंधित अधिक वीडियोस के लिए कृपया चानल को सब्सक्राइब करें.